Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. Chapter हमारा फिफ्थ चल रहा है, जिसका जो कि हमारा metric space का है, और चैप्टर का नाम हमारा continuity है। मतलब continuity तो हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन, डिफरेंशियल कैलकुलस में पढ़ चुके हैं, उसी को या यूँ कह लें आप रियल लाइन पे continuity की बात कर चुके हैं क्लास ट्वेल्थ में भी और ग्रेजुएशन में भी। अब आपको पूरे स्पेस में continuity की बात करनी है, that means metric space पे बात करनी है, थ्री डायमेंशनल स्पेस पे बात करनी है, या सारे जितने भी डायमेंशन बन सकते हैं सब पे बात करनी है, ठीक है। तो जो काम वहाँ पे करते थे वही काम यहाँ भी करेंगे, बस थोड़ी सी चीज़ें समझने का फेर है। वो जो समझने का फेर है उसे शुरू हम लिमिट से करते, क्योंकि continuity भी पढ़ा था, उससे पहले लिमिट पढ़ा था हम लोगों ने, तब डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ा था। लिमिट, continuity, डिफरेंशिएबिलिटी ऐसे पढ़ते हैं हम लोग। तो बच्चा वो लिमिट कैसे निकलता है समझते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ी चीज़ें ध्यान से दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अगर मान लेते हैं हमारे पास एक्स डी और वाई डी डैश दो metric space है, are two M spaces, metric spaces हैं दो, ठीक है। और एक ए सबसेट हम ले लें, हम कहाँ से एक सबसेट उठा ले एक्स से, एक्स में से एक सबसेट उठा ले और उस ए की मैपिंग, ए की मैपिंग हम वाई से कर दें, ठीक है। ए एक सबसेट उठाया और उसकी मैपिंग हमने वाई से कर दिया, ठीक है। मान लेते हैं ये जो आपने सबसेट उठाया ए, अगर इसमें से एक छोटा सा एलिमेंट हम ए बिलोंग्स टू ए ले लें, ठीक। वैसे ए बिलोंग्स टू ये तो ले ही लिया आपने ए, और उसे ये मैप करता हो बी बिलोंग्स टू वाई, मतलब ये ए जो है वो बी को मैप करता हो और स्मॉल ए कैपिटल ए में होना चाहिए और स्मॉल बी वाई में होना चाहिए। अगर ऐसा कुछ है, ठीक, तो हम बी को लिमिट कहेंगे फंक्शन का। मतलब जैसे आप ये सोचिए, इधर ए है, लेफ्ट साइड में ए है, ऐसे देखिए लेफ्ट साइड में क्या है हमारा ए है, राइट साइड में हमारा क्या है बी है। ये एक तरीके से ए सेट है और ये वाई सेट है। यहाँ से यहाँ कौन जोड़ रहा है, फंक्शन जोड़ रहा है, ठीक। तो बोला ये क्या है कि B is called, B is called Limit of f of x when, मतलब अगर यहाँ से एफ, एफ अप्लाई करके उधर भेजें तो वो बी में जाके जुड़ेगा, तब बी को उसकी लिमिट कही जाएगी। कब कही जाएगी? जब एक्स की वैल्यू हमारी ए की तरफ टेंड कर रही हो, मतलब एक्स की वैल्यू ए बन रही हो तो एफ एक्स जो बनेगा वो हमारा बी पे चला जाएगा। ठीक है, उसके लिए और कंडीशन क्या है, इफ आई डबल एफ, मतलब if and only if for every epsilon greater than zero there exist del greater than zero such that, such that जो हमारा, अ, डी बनेगा, डी की वैल्यू अगर देखें, डी की वैल्यू लेफ्ट में, लेफ्ट वाले सेट में यानी ए में एक्स की ए से डिस्टेंस, ठीक है, जो डिस्टेंस आए वो क्या होनी चाहिए, डी के इक्वल होनी चाहिए, सॉरी डी से कम होनी चाहिए। और यही बात अगर हम उधर के फंक्शन में बात करें, एक सेकेंड, यहाँ डी नहीं होना चाहिए, डेल से कम होना चाहिए लेफ्ट में। और यही काम राइट में भी होना चाहिए। राइट में मतलब राइट का जो हमारा मीट्रिक है वो डी डैश है और राइट में एफ एक्स मिलेगा और बी मिलेगा। अगर राइट में यहाँ से मान लीजिए, ऐसे समझिएगा मेरी बात को, इधर है एक्स और इधर है ए, एक्स और ए के बीच की डिस्टेंस डी एक्स है, वो किसी एक छोटी वैल्यू जो कि वेरी क्लोज टू ज़ीरो है, जो डेल है वो वेरी क्लोज टू ज़ीरो है, तो इधर भी वही काम हो। और राइट में अगर हम इसको जोड़ें, एक्स को एफ एक्स से जोड़ें और ए को बी से जोड़ें, तो ये आपस में इनकी डिस्टेंस भी क्या होनी चाहिए, एप्सिलॉन से कम होनी चाहिए, और एप्सिलॉन भी क्या होगा, वेरी क्लोज टू ज़ीरो होगा। तो लिमिट का मतलब यही होता है बच्चों। लिमिट अगर आपको याद हो, क्लास जो इलेवेंथ, इलेवेंथ से शुरू हो गई थी, इलेवेंथ वाली लिमिट की बात करें तो कहा यह जाता था कि अगर हमें x is equal to A पे कोई लिमिट निकालनी है तो limit x tending to A होगा, f x is equal to L आ जाएगा। या इसकी जो हमारी एक प्योर वाली जो, अ, प्योर डेफिनेशन होती थी वो ये होती थी कि ऐसे लिखा जाता था, देखो अगर हमें x की वैल्यू a तक ले जानी तो x minus a less than del और एफ एक्स माइनस लिमिट यानी l वो लेस देन एप्सिलॉन होनी चाहिए। ये यहाँ भी लिखा हो सकता था, ये मतलब एप्सिलॉन और डेल दोनों ही क्या होते हैं, डेल हो चाहे एप्सिलॉन हो, ये वेरी क्लोज टू ज़ीरो होते थे। अगर ये लेस देन एप्सिलॉन आता था तब जाके हम कहते थे कि एल हमारी क्या है, लिमिट है।
ठीक, तो वही चीज़ यहाँ पे भी है कि देखिए ये भी लेस देन एप्सिलॉन है और लेफ्ट में इसका जो डोमेन में जो एलिमेंट है वो भी क्या है, उनका भी डिस्टेंस लेस देन डेल है। ठीक है, इतना होने के बाद तब हम क्या पाते हैं कि उसकी लिमिट एग्जिस्ट करेगी, एग्जिस्ट करेगी, साथ ही साथ क्या हो जाएगा, लिमिट निकल के आ जाएगी। ठीक, ये बात क्लियर है। अच्छा, अब आइए इसकी छोटी सी इम्पोर्टेंस यानी थ्योरम की बात करते हैं। क्या है देखिए, एक बड़ी सिंपल सी थ्योरम है, स्टेटमेंट की तरह उसे दिमाग में रखेंगे कि अगर मान लेते हैं ए जो है वो सबसेट ऑफ एक्स है और हम क्या कर रहे हैं, फंक्शन बना रहे हैं ए से लेके एक नए metric space वाई में। एक्स का जो ऑपरेशन है वो डी से लिखा जाता है और वाई का ऑपरेशन मान लेते हैं डी डैश से लिखा जाता है। ठीक है, अच्छा, तब then अगर ऐसा कुछ है then जो हम लिमिट लेंगे बच्चों एक्स टेंडिंग टू ए, जैसे एक्स ए की तरफ बढ़ेगा वैसे एफ एक्स जो होगा उसकी वैल्यू बी के इक्वल आ जाएगी। ये तो सही बात है। ये तभी ऐसा होगा if and only if इसके आसपास के एक्स के आसपास के जितने भी हमारे सीक्वेंसेस बनेंगे उन्हें अगर हम चेक करेंगे, जैसे मान लीजिए एफ एक्स एन है, ये क्या है, सीक्वेंसेस हैं। ठीक, जितने भी सीक्वेंस बनेंगे उसके आसपास के वो सब भी बी पे टेंड करने चाहिए, तभी ये बात सही होगी, अदरवाइज नहीं होगी। ठीक है, आ रही बात समझ में? यहाँ पे x की जगह आप एक्स एन भी बोल सकते हैं, x n tend to a करना चाहिए as n tends to infinity, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए अब continuity की बात करते हैं। continuity में नाम में ही सारा आंसर छुपा रहता है। कॉन्टीन्यूस चीज़ें जितनी भी होती जो लगातार चलती रहती हैं, जिनका ग्राफ कभी भी ब्रेक नहीं होता या कभी भी इन्फिनिटी तक नहीं जाता, वो सारे के सारे फंक्शंस, वो सारे के सारे सेट्स, सारे के सारे कॉन्टीन्यूस फंक्शन कहलाते हैं। ठीक है, यहाँ पे उस चीज़ को कैसे डिफाइन करेंगे, ठीक है, देखिए देखिए अगर हम एक्स डी और Y dash D, X D और वाई डी डैश, हमने दो metric space ले लिए। हमने फंक्शन कहाँ से प्रिपेयर किया बच्चों, फंक्शन मान लेते हैं एक्स डी से हमने कहाँ पे जोड़ा, वाई डी डैश में जोड़ दिया। वैसे लेफ़्ट वाले को ए से भी कर सकते थे, ठीक। अब अगर ये कॉन्टिन्यूस है बच्चों, है ना, is a continuous function, ये कॉन्टिन्यूस फंक्शन तभी होगा, continuous function if and only if, पहली बात तो लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए for all epsilon greater than zero, ठीक है, there exist del greater than zero such that, क्या होनी चाहिए कंडीशन, कंडीशन ध्यान से सुनिएगा, कंडीशन क्या होनी चाहिए, अगर हमारा जो लेफ्ट में एक्स वेरिएबल है ए पे आप चेक करना चाहते हो, लेट से मैंने हमने क्या लिया है, ए बिलोंग्स टू एक्स ले लिया और ए पे हमको मान लेते continuity चेक करनी है, ठीक। तो जो लेफ्ट वाला हमारा यानी डोमेन जो है और रेंज, डोमेन में एक्स की ए से दूरी लेस देन डेल होनी चाहिए, और अगर हम डी डैश में जाएं, मतलब इसमें डी मिलेगा, इसमें डी डैश मिलेगा भाई, राइट में डी डैश जो होगा वो एक्स का फंक्शन क्या बनेगा, एफ एक्स, और एफ ए बनेगा, ए का बन जाएगा एफ ए। इन दोनों के डिस्टेंस, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस एप्सिलॉन से कम होनी चाहिए, ठीक है। आप इसको ऐसे ही बोल सकते हो कि जो एक्स का आ, वो बनेगा अपना ओपन स्फीयर डायमीटर का, एक्स उसमें बिलोंग करना चाहिए, वैसे ही एफ एक्स जो होगा वो अपने एप्सिलॉन वाले डायमीटर में एफ ए को रखेगा, एफ एक्स उसमें बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा है तो कॉन्टिन्यूस होगा, क्यों? क्योंकि सारे एक्स के लिए, मतलब एक्स जो अपना ओपन स्फीयर बनाएगा, एफ एक्स जो अपना ओपन स्फीयर बनाएगा, वो एक दूसरे पे डिपेंड करेंगे, और दोनों की दोनों की वैल्यू यहाँ पे देखिए, एक एप्सिलॉन से कम, एक डेल से कम, ये चीज़ होनी चाहिए। और एप्सिलॉन और डेल दोनों ही वेरी क्लोज टू ज़ीरो होते हैं, जैसे हम लिमिट लेते हैं तो ये सभी क्या होते हैं, अपनी जगह पे ज़ीरो बन जाते हैं या लगभग ज़ीरो, इतनी छोटी वैल्यू देते हैं कि आप उसे ज़ीरो ही मान लेते हो। आ रही बात समझ में? ये डेफिनेशन थोड़ी सी दिमाग में रखिएगा, इसमें बस फंक्शन से रिलेट करके आपकी continuity को चेक किया गया है, ठीक है। आइए थोड़ा सा इनके एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे कि चीज़ें और थोड़ी सी क्लियर हों, ठीक है। आज तो बहुत लोग फास्ट होंगे मेरे ख्याल से, जो जो फास्ट होगा एक बारी कमेंट कर देना कि हाँ आज फास्ट है सर, ठीक है। अष्टमी है, आप सभी को अष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं।
देखिए एक हमने फंक्शन ले लिया एक्स टू वाई और इसको डिफाइन कैसे किया, एफ और x is equal to x, ये तो आइडेंटिटी फंक्शन हो गया for all x belongs to capital X, ठीक है। इसको थोड़ा सा इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं। इलस्ट्रेशन मतलब फ़िलहाल तो होता है डेफिनेशन, सॉरी एक्सप्लेनेशन ही होता है, एक्सप्लेनेशन विथ कैलकुलेशन, इलस्ट्रेशन, ठीक है। देखिए F x is equal to X है, है ना। तो अगर हम ऐसे समझें कि लेफ्ट में जितने भी हमारे पॉइंट्स हैं उनकी जो इमेज बन रही है वो वही बन रही है सेम टू सेम, है ना। अच्छा देखिए अगर हम एक काम करें कि भाई जो x में हमारा ओपन स्फीयर बन रहा होगा a और डेल को लेकर के, तो वो तो यही बनेगा a minus del और a plus del, ठीक है, अच्छी बात है। ऐसे y में सोच लें, अगर हम y में सोचेंगे तो हमें फंक्शन ऑफ a लेना पड़ेगा और एप्सिलॉन हो जाएगा। तो ये एस वाई और एफ ऑफ ए, तो एफ ऑफ ए की वैल्यू तो ए ही आ जाएगी क्योंकि फंक्शन क्या कह रहा है, जो यहाँ लिखा वही यहाँ लिखा है, है ना, ए और एप्सिलॉन। तो ये ए और एप्सिलॉन के बीच में तो कोई डेफिनेशन ही नहीं मिलेगी। एप्सिलॉन जो है वो तो वाई के लिए लिया गया है और ए तो आ रहा है भैया एक्स में। तो जब ऐसे में हम ओपन स्फीयर लेते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही एलिमेंट रह जाता है, वही हमारा ए, ठीक है। तो अब थोड़ी देर के लिए आप सोचें, फंक्शन जब भी लगाया जाता है किसी भी सेट में, जैसे मान लीजिए सेट यही वाला था हमारा लेफ्ट वाला, तो ये हमेशा क्या होना चाहिए, ये सबसेट होना चाहिए दूसरे का, मतलब वहाँ पहुँच करके, मतलब कहने का ये है कि ये लेफ्ट है ये राइट है, आप इधर से फंक्शन लगाओगे तो जो भी बनेगा बच्चों, जो भी फंक्शन बनेगा वो क्या होगा, सबसेट होगा कोडोमेन का। तो ये चीज़ तो ठीक है, लेकिन ज़रा आप ये देखिए क्या ये चीज़ आ पा रही है। तो अगर हम इसको ऐसे लिखें तो किसका एफ, एफ आपने लगाया किसका, ए माइनस डेल और ए प्लस डेल, क्या ये सबसेट है ए का? रॉन्ग। ये तो बहुत बड़ी चीज़ है भाई, ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत ज़्यादा इसमें एलिमेंट्स है, इनफाइनाइट एलिमेंट्स है, उधर सिर्फ एक ही एलिमेंट है, ढेर सारे एलिमेंट सिर्फ एक एलिमेंट के कैसे सबसेट हो सकते हैं, जो कि रॉन्ग। रॉन्ग का क्या मतलब है, इसका मतलब not continuous, इसका मतलब है कि ये सेट जो है या ये जो फंक्शन है वो not continuous हो जाएगा, ठीक, नेक्स्ट देखिए, आइए इस पे बेस्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थ्योरम्स समझते हैं जो हमारे आगे के लिए इम्पोर्टेंट होगी, इम्पोर्टेंट साबित हो सकती है। देखिए जो हमारी पहली थ्योरम है continuity के रिगार्डिंग, ठीक है, देखिए देखिए पहली थ्योरम जो है वो अंडरस्टूड है, लेकिन फिर भी एक बारी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, आप समझ जाएंगे। अगर एक्स डी और वाई डी डैश दो हमारे metric space हैं और एक हम फंक्शन डिफाइन करें एक्स से वाई में, ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि इज़ ये फंक्शन जो है is continuous, ये कॉन्टिन्यूस होगा, ये कॉन्टिन्यूस हो सकता है, is up, is continuous at x belongs to capital S. ये अगर एक्स पे कॉन्टिन्यूस तभी हो सकता है if and only if, अगर for all sequences x n, अगर एक्स के सारे सब सारे सीक्वेंसेस एक्स एन बनाए जाएं, कन्वर्ज करें, converges to x belongs to capital X, अगर ये सारे के सारे जो सीक्वेंसेस बनेंगे वो एक्स पे ही जा करके रुके, है ना। ऑल्सो एफ एक्स एन जो हमारा राइट में जा करके, मतलब कोडोमेन में जाके जो फंक्शन मिले उससे जित उसके आसपास के जितने भी सीक्वेंसेस बने वो अगर एफ एक्स पे जाके कन्वर्ट कर कन्वर्ज कर जाएं, f x n in y converge to f of x belongs to y। मतलब सिंपल सा कहने का है कि भाई अगर ऐसे समझिए, ये हमारे हो गए दो, ये डोमेन और कोडोमेन हो गए। अगर यहाँ पे कोई मेरा पॉइंट x है और उसके आसपास जितने भी हमारे सीक्वेंसेस बन रहे हैं वो उसी पे जाके कन्वर्ज करें, साथ ही साथ अगर इसका हम फंक्शन ले लें तो एफ एक्स एन हो जाएगा, इसका फंक्शन ले लें एफ एक्स हो जाएगा। जब ये एक्स एन एक्स पे कन्वर्ज कर रहा है तो एफ एक्स एन भी एफ एक्स पे कन्वर्ज अगर करे तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारा फंक्शन है जो एफ हमने बनाया वो हमारा क्या होगा, कॉन्टीन्यूस होगा एक्स पे। ठीक, यही बात कहना चाह रहा है। आ रही बात समझ में? ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए।
अपने वर्ड्स में भी आप लिख लीजिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है देखिए, नेक्स्ट में फिर वही चीज़ एक्स डी और वाई डी डैश दो metric space है। अगर हमने एक फंक्शन डिफाइन किया from X D to Y D dash, ठीक, is continuous, सब continuity की बात होगी इसमें, is continuous if and only if, अगर हम एक्स ले लें कैपिटल एक्स में, ठीक है, if and only, एक सेकेंड, ये कॉन्टिन्यूस तब कहलाएगा if and only for all, for all sets G, वो सारे सेट्स जो ओपन लिए जाएं, open in Y D dash comma, उसका अगर इनवर्स निकालें तो वो भी क्या होना चाहिए, ओपन होना चाहिए इन एक्स डी। अच्छा ये तो उल्टा कर दिया, बड़ी अच्छी बात है, मेरी बात ध्यान सुनिए ये क्या कहना चाहता है। अभी हम लोग इस वाले थ्योरम में ये पढ़ रहे थे कि यहाँ से इधर जाने के लिए आप फंक्शन लगाते हो, एक्स एन एक्स पे कन्वर्ज करता है, F x N F x पे कन्वर्ज करता है, तो एफ हमारा कॉन्टिन्यूस होता है, ठीक है, बड़ी अच्छी बात है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि आपके पास दो चीज़ें हैं, डोमेन और कोडोमेन। कह रहा है ये यहाँ से एफ जो बन रहा है वो कॉन्टिन्यूस तभी होगा जब यहाँ का कोई भी ओपन सेट, मान लीजिए ओपन सेट जी है, कोई ओपन सेट हमारा जी है, उसका इन्वर्स निकाला गया है, और अगर वो ओपन है तो उसका इन्वर्स जब इधर लेके आएंगे तो ये भी ओपन होना चाहिए, ओपन से मैप होनी चाहिए। आ रही बात समझ में? वही चीज़ लिखा हुआ है, एफ क्या है, एक्स डी से वाई डी डैश में है, कॉन्टिन्यूस है, if and only if for all sets G open in Y D dash, मतलब वाई में हमने एक ऐसा सेट लिया जो कि ओपन है, बाउंड्री नहीं है उसके पास, तो उसका अगर हमने इन्वर्स निकाला और वो भी ओपन ही निकल के आ जाए लेफ्ट में, यानी एक्स में आपका वो भी ओपन निकल के आ जाए, तो हमारा फंक्शन कॉन्टिन्यूस होगा। और ये if and only if वाली कंडीशन है, नेसेसरी और सफिशिएंट भी जिसे कहते हैं, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट थ्योरम देखिए, समझते भी रहेंगे, ध्यान से रखेंगे। देखिए फिर से वही है, अगर हमने एक फंक्शन ले लिया है, कहाँ से कहाँ में, एक्स डी से वाई डी डैश में, ठीक है, ये कॉन्टिन्यूस है if and only if For all sets capital F closed in Y D dash, F inverse of capital F is closed in XD। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ये उसी को, जो इससे पहले की थ्योरम है ये उसी का ही एक भाग है। उसमें हमने क्या लिया था, उसमें हमने जी को ओपन लिया था, यहाँ पे हमने एफ को क्लोज ले लिया। बात वही है, मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। अगर ओपन लेंगे तो इनवर्स ओपन आना चाहिए, अगर क्लोज लेंगे तो इनवर्स क्लोज आना चाहिए। आ रही बात समझ में? ठीक है। और देखिए, अगर मान लीजिए आपको क्लोजर ऑफ सेट याद होगा, है ना, क्लोजर ऑफ सेट बोल लो या सारे के सारे लिमिट पॉइंट का सेट बोल लो, या कई सारी चीज़ें हैं, कई सारे नाम हैं उसके। अब कह रहे हैं कि वही चीज़ वही चीज़ कॉन्टिन्यूस तब होगी, जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि फंक्शन है हमारा एक्स डी से वाई डी डैश में, ठीक, is continuous if and only if, अगर ए एक सेट है एक्स का सबसेट है, तो अगर हम फंक्शन निकालें क्लोजर ऑफ ए, मतलब उसके सारे के सारे आप क्लोजर निकालिए, क्लोजर सेट निकाल लीजिए ए का, तो वो भी अगर सबसेट हो रहा है क्लोजर ऑफ वाई का, जब आपने फंक्शन ऑफ ए निकाल लिया उसके बाद, या फिर आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कि F of A bar subset हो एफ ऑफ ए का होल बार, ठीक। मतलब कहने का कि यहाँ से यहाँ पे आप जाना है, आपने यहाँ के सारे के सारे लिमिट पॉइंट ले लिए और यहाँ के सारे सारे लिमिट पॉइंट ले लिए, फिर यहाँ से इसको मैप किया उसके लिमिट पॉइंट ले लिए, तो यहाँ का लिमिट पॉइंट जो होगा उसका सबसेट होगा। यही कहने का मतलब है फंक्शन लेने के बाद, ठीक। इसी का इसी का एक अपोजिट सेंस भी है, देखिए ज़रा वो भी देख लेते हैं क्या है भाई। अगर हम कहें फंक्शन है कोई एक्स डी से वाई डी डैश में, ठीक ठीक है ना, ये कॉन्टिन्यूस होगा, is continuous if and only if for for all set B subset of Y. अब उल्टा लिख दीजिए, अब वाई की बात कर रहे हैं तो उल्टा होगा, क्लोजर ऑफ एक्स और उसका इनवर्स लगा दीजिए बी में, मतलब कहने का यही है बी का इनवर्स कर दीजिए उसके बाद क्लोजर निकाल लीजिए। अच्छा, तो वो क्या होगा, सबसेट होगा एफ इनवर्स ऑफ क्लोजर ऑफ मतलब क्या है, फंक्शन का इन्वर्स निकालने के बाद क्लोजर करिए और क्लोजर निकालने के बाद इन्वर्स करिए, तो ये सबसेट होगा। बड़ी अच्छी बात, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं इसे कि भाई इन्वर्स निकाल लीजिए, उसके बाद क्लोजर निकालिए, वो सबसेट क्या होगा, किसका होगा, वो सबसेट होगा कि आप पहले बी का क्लोजर निकाल लीजिए, उसके बाद उसका इन्वर्स निकालिए। ठीक, बड़ी सिंपल सी बात है। देखिए मेरी बात ध्यान सुनिए, जब भी क्लोजर की बात की जाती है बच्चों, तो पहले अगर आप क्लोजर निकाल लोगे तो वो सेट बड़ा हो जाएगा, बाद में निकालोगे, देखिए पहले क्लोजर निकाल लोगे तो वो सेट बड़ा हो जाएगा, उसका इन्वर्स निकालोगे तो बड़ा आएगा, बड़ा इन द सेंस ज़्यादा एलिमेंट्स आएंगे। और आप पहले इन्वर्स निकालोगे उसके बाद उसका क्लोजर निकालोगे तो हो सकता है कई सारे एलिमेंट उसमें डिलीट हो जाएं, हट जाएं। ठीक है, तो भैया ये इस चैप्टर को यहीं तक रखते हैं अभी। नेक्स्ट वीडियो में हालांकि बहुत ज़्यादा कुछ नहीं, चार पांच पॉइंट और बचे हैं, नेक्स्ट वीडियो में उसे कवर करके चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट कर दिया जाएगा। और वो चैप्टर जो भी है वो कल तक में, मेरे ख्याल से कल तक में वो भी चैप्टर लगभग, अ, थोड़ा ही बहुत उसमें बचेगा, तो परसों तक में वो भी चैप्टर ख़त्म, फिर लास्ट चैप्टर पे हम लोग आ जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इस समय रोज़ तीन वीडियोस पड़ रही हैं, एक सुबह में, मॉर्निंग में, ठीक है, एक मॉर्निंग में पड़ रही है, फिर एक इवनिंग में पड़ रही है, ठीक है, फिर उसके बाद एक नाइट में वे-, वीडियो पड़ रही है। तीन वीडियोस पड़ रही हैं। ये लास्ट वाली जो हमारी वीडियो है वो mcq पे पूरी बेस्ड है, बाकी दोनों हमारी डिस्क्रिप्टिव पे चल रही है, जिसमें हम लोग ने, अ, न्यूमेरिकल एनालिसिस ख़त्म कर लिया है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का लास्ट चैप्टर चल रहा है वही सीरीज़ वाला, जो कि इ-, इस इवनिंग की टाइमिंग में कॉम्प्लेक्स मिल रहा है आपको। मॉर्निंग के टाइम पे आपका, अ, metric space चल रहा है, नाइट की टाइमिंग पे आपको पता है mcq चल रहा है। तीनों वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट चल रही है, आप ज़रूर देखें, दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, ठीक है, और जितना हो सके अपना बल दें, ठीक है। और आप हमारे चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हैं। हमारी ट्वेंटी नाइन की एक मेंबरशिप है, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ की एक छोटी सी मेंबरशिप है, आपका मन हो तो आप ले सकते हैं। वो कुछ लोगों की हेल्प के लिए इस्तेमाल किया जाएगा ज़रूर।
जितना हो पाएगा उतना शेयर करिए, ठीक है ना। मैं आपको मेंबरशिप के बारे में ज़रूर इत्तला करूँगा, मैं बताऊँगा कि मेंबरशिप क्या है। सिर्फ ट्वेंटी नाइन रुपीज़ की है, आपका मन हो तो ज़रूर करें, just like donation towards some new things, कि कुछ चीज़ें और ऐड की जाएं, ठीक है, वो आपके हाथ में है, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। बाकी वीडियो शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारा से चैनल mathvath पर रुपेश मिश्रा के साथ। Thank you.